लेक्स स्टार्ट करता हूँ, सबसे पहले चप्टर आपका फिजियोलोजी, सब्जेक्ट है फार्मेसिय टेक्निशन फ़स्ट यर का, वहां से हम स्टार्ट करेंगे, तो पहला चप्टर है जो आपका वह एंट्रोडक्शन आपका फिजियोलोजी, तो introduction of physiology से start करते हैं सबसे पहले introduction of physiology introduction of physiology में हमने दो definition पढ़नी है first is anatomy second term दियूयाब के physiology anatomy भी physiology के एक ब्राँच है और physiology जो है खुद biology के एक ब्राँच है तो मैं सबसे पहले आपको anatomy का anatomy what is anatomy? anatomy composed of two words Anna plus Tommy स्ट्रेंट्स anatomy आप tommy mean cutting enemy आप tommy mean cutting में के anatomy में आप तो जो body organ हैं, body parts हैं, उनको dissect करके पढ़ोगे, इनके cut करके पढ़ोगे, किसी भी organism है, उसका अगर body part आप ले रहे हो, उसके हिस्सों को अपने divide करके cut करके study करने हैं, तो वो cut करके जब आप study करोगे, अलाद अलादा parts में divide करके study करोगे, तो वो आप क्या किलाओगे, हम उ अनॉटमी को study कर रहे हैं, तो अनॉटमी की जो pet definition क्या बरेनी, अनॉटमी is the branch of biology, which deals, which deals with the study of structure, which deals with the body structure, आपने क्या करना हैं, के अनॉटमी में, for example, I am a human being, you are a human being, क्योंकि आप human anatomy बढ़ रहे हो, human physiology बढ़ रहे हो, तो जो organism है, human organism, ठीक है, आपने क्या करना है, उसको study करना है, तो कैसे करोगे, दो तरह से study करोगे, internal और external, तो इनॉटमी है, इसको मजीद सब डिवाइड अगर हम करते हैं, तो इसके दो पार्ट है, एक होता है, external, morphology, दूसरा होता है, internal morphology, internal morphology, external mean, बैरूनी, morphology, composed of two words, morphology, morphology का मतलब बहुता है, structure, shape, logic, mean, our lady, आपको पता है, study, mean, जब आप किसी और्गनिजम को, या मैं खुद आप, मैं और आप हैं जैसे, अगर मैं अपनी बाड़ी को क्या करूँ, study करूँ, तो अगर एक्स्टर्नली में अपनी बाड़ी को study करूँगा, तो हम क्या करूँगे, क्या करूँगे, क्या कर रहूंगे, internal morphology कर रहूंगे, अगर मैं अपनी बाड़ी को internally जो भी आरगन हैं हमारे अंदर, जैसे, kidney है, hurt है, lung है, ठीक है, उनको हम study करते हैं, तो क्या कर रहाएंगे, internal morphology, बतलब कि हम internally तोर पे आरगन्स को study करते हैं, तो यह inotomy था, अब हमने पढ़ना है physiology, physiology क्या है, physiology दो वर्ड से मिलके बना है, दो वर्ड, फीजियो, प्लस, लोजी, फीजियो का मतलब होता है, function, प्लस, लोजी का मतलब होता है, study, क्या मतलब हुआ, आप physiology में जो बाड़ी आरगन है, उनकी functioning को study करोगी, मतलब कहने का यह है, क्या आप inotomy में जैसे मैंने पढ़ाया आपको, क्या आप structure को study करोगे, और physiology में आप क्या करोगे, उन्ही बाड़ी पार्स, बाड़ी आरगन्स के function को study करोगी, तो हम क्या कहते हैं, physiology की जो definition बनेगी, वो क्या होगी, physiology, physiology is the branch of biology, psychology, which deals with the study of body function, means कि आपकी body study, आपकी body जब functionally तोर पे work करेगी, function करेगी, जो function start होगा body का चाहे, वो कोई भी system मुझा से respiratory system है, digestive system है, circulatory system है, तो यह सारे system जब हम study करेंगे, वो क्या होगे, आरगन मिल के एक क्या बनाते हैं, सिस्टम बनाते हैं, सिस्टम बनाते हैं, तो वो system जब functionally तोर पे हम उनको study करेंगे, नम क्या आगे, physiology कहेंगे उसे, अब मजीद आगे, जो, यह तो introduction था, just, आपका physiology का, just आपने क्या करना है, two definition है, उनको आपने just याद करना है, तो आगे जो मैं बताना चाहता हूं, आपको physiology में, बास student ऐसे करते हैं, कि आप जो reference book भी use कर लेते हैं, काफी student ऐसे हैं, जो reference book यूज करते हैं, कोई helping material यूज कर लेते हैं, क्या out of course पेपर ना आ जाए, और आपको याद करना भी जएदा knowledge हो जाएगा, जएदा knowledge आएगा, वो याद करना, आपके लिए जी, जएदा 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 जितना हम knowledge लेंगे, तो पेपर में आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं मैं आपको उपता रहा हूँ, कि आपने just book को follow करना है, और साथ साथ में आपने क्या करना है, साथ साथ में आप helping book जो भी आए, वो कोई use नहीं करनी है, helping just आपने वो use करनी है, जो आपको college से मिलेगी, anatomy and physiology के जो paper हैं, आपके book में से ही आएंगे, और आपका जो paper pattern है, कि आपको वो भी समझाओगा, कि paper pattern कैसे आता है, anatomy में से कितने question आएंगे, physiology में कितने question आएंगे, next, जो topic हमने start करना है कल, वो topic जो start करना है, उस वो है जी cell का, cell, आपके book में cell की definition दी हुई है, cell की types दी हुई है, और cell की agnally दी हुई है, लेकिन हमने क्या करना है, क्योंकि ये cell वाला जो chapter है, ये initial chapter है आपका, अगर आपकी base है, समझ रहेंगे, आगे next आप study करोगे, तो ये base है, अगर इस चीज़ को आपने अच्छी तरह से समझना है, अगर cell को आप फदर अच्छी तरह समझाएंगे, टिशूस का knowledge आपको होगा, तो आपको पर joint, ये sequence से चलता जाएगा, तो इसलिए मैं आपको cell के बारे में जो contents है, cell के वो लखवा देता हूँ, जो हम इस chapter में पढ़ने वादे हैं, contents का मतलब होता है, कि मैं पूरे chapter को summarize कर रहा हूँ, कि कौन कौन से top है, कौन कौन से, इसमें point हमने पढ़ने हैं, next lectures में, first of all हमने पढ़ने है, introduction of cell, introduction में हम क्या पढ़ेंगे, कि cell में हमें क्या मिलता है, क्या cell है क्या चीज़, इसको introduce करवाएंगे, कि cell कहां से आया, कैसे आया, cell की shape क्या है, cell का size क्या है, तो ये intro हो जाएगा cell का, next time point है, जो हमारा वो है, discovery of cell, जो आपके book में discovery नहीं दियो, theory of cell, ठीक है, तो discover करने का मतलब होता है, दिर्याफ्त करना, किसी भी discovery of cell, कि हम cell को discover किसे नहीं के जहरी बात कोई चीज़ आ जाती है, तो वो कहां से आई, किसी ने दिर्याफ्त किया उसको, तो उसको दिर्याफ्त करने के लिए, researchers और scientists की जहरी बात है, उन्होंने work किया होगा, तो researchers जो scientists हैं, उनको हम study करेंगे, तो third point है, जो यहां पर पढ़ना है, structure of cell, structure of cell, कि cell के structure के बारे में पढ़ना है, cell किस चीज़ से मिलकर बना है, cell की composition क्या है, ठीक है, यह सारा कुछ हम किसमें पढ़ेंगे, structure में पढ़ेंगे, मजीद इसको अगर मैं फर्दर divide करूं, structure को, जो हमने structure में पढ़ना है, वो सबसे पहले हम nucleus के बारे में बात करेंगे, nucleus के बारे में बात करेंगे, फिर nucleus के बात, बात करने के बात, फिर हमने क्या करना है, साइटो प्लाजम के बारे में बात करेंगे, साइटो प्लाजम के बात करने के बात, फिर हम इसकी organism के बारे में बात करेंगे, यह और्गेलिस के बारे यह यह चैप्टर हमारा क्यों हो जाएगा समराइज हो गया आपको पतो होना चाहिए कि सबसे पहले हम क्या परेंगे क्या है फंडा दा फंडा मेंटल यूनिट ओफ लाइप इस कार्ड चैप्ट फंडमेंटल मीन होता है बुनियादी बेसिक यूनिट इकाई है आफ लाइफ जिन्दगी की के एक और्गनिजम है उसकी जिन्दगी की तदा कि सेल से हुई जैसे हम एक और्गनिजम है हुमन बीइंग ठीक है हुमन बॉड़ी किसे मिलकर बनी है में और आप किसे मिलकर बने है सेल से मिलकर बने है तो फंडमेंटल यूनिट आफ cell is called life is called cell तो cell आगे हमने मजीद जो है यह चीज़े पढ़ने introduction of cell पढ़ेंगे discovery of cell पढ़ेंगे structure of cell पढ़ेंगे structure of cell में हम nucleus का जिकर करेंगे cytoplasm और इनको deeply पढ़ेंगे आगे हम further मजीद इनको हम पढ़ेंगे तो मैं आज के लिए आई थिंक आपको मैंने introduction दिया है just inautomica, physiology का और साथ साथ में cell के बारे में थोड़ा बहुत बताया यह next chapter आपको start करेंगे निशाला कल से